कमण यानूपनी सरकार ने पोतारी वाने ना सब्दोना पहार्थिया पेके पांकडी ने तार तार करी लेता कनेया कुमार ने विदंती करिये कि आपड़ी वच्ची आवे और भाजपना कमण ना भुका बूलागी और अधना नज इस्टे करें वां वाजपने म्यारी है करेंदी वेक्ट रभाणी आप है करेंदी में बोले की इजाजत चाहता हूं इजाजत है और दूसरी बात की यान ने आया हूं इसलिए आप सभी लोगों से बड़्दान की जनता से बनास कठा जिले के आप सभी लोगों से माफी चाहता हूँ कि मैं बेली से आया हूँ क्योंकि आने के लिए मैं यहां बहुत उत्तुख था लेकिन कई बार मंजिल प्राप्त करने में देली हो जाती है कि मैं अपनी बात रखो इससे पहले आप सबसे मैं बुजारिश करना चाहता हूँ कि आप जहां बेठे हैं वही खरे हो जाए और हम सबसे पहले बोर्वी में जो दर्दनाख हादसा हुआ है मिर्तकों के पड़ती अपना साइंती और सधांजली रखता है दोस्तों मेरी आवाद जहां तक पहुच रही है भनास काथा जिल्ले के बढ़गान तहसीर के बढ़गान बिधान सभा के सभी आदर्निया गुजर्गों का माताओं बेहनों का नौजमान दोस्तों का किसान मजदूर भाईयों का दुकानदार साथियों का खेती वारी करके उद्योग धंदा चला करके महनत मजूरी करके अपना खून पशीना बहा करके अपने पडिवार का भरन कोशन करने वाले आप तमाम दावरिकों का क्रांतिकारी इस्तक्बाल करता हूँ आपका हाधी करने जले दोस्तों भले मुझे गुजराती नहीं आती है लेकिन मुझे गुजरात की भावना जरूर समझ में आती है इसी लिए आप सब लोग पहले से बहुत देर से इंपजार कर रहे हैं पूरा जो हमारा सम्मामित मंच है कोंग्रेस पार्टी के तमाम नेता प्रभारी तमाम जो हमारे फ्रंटल और्गनाजेशन है यूथ कॉंग्रेस, एनेशुआई, नहिला कॉंग्रेस, सेवा दल, किसान कॉंग्रेस, सभी पदाधिकारियों को मैं कठ्थे प्रणाम करता हूँ, आपको धन्यवाद देता हूँ, क्योंकि मैं सीधे मन्च से ना बात करके अपनी जंता से बात करना चाहता हूँ, और मैं आपको एक बात कहना चाहता हूँ, जो मेरे दिल में 2019 से है, मैं अपना पहला चुनाव, अपनी जन्म भूमी पे जाके लड़ा था, बेगु सराईल, लेकिन मैं वो चुनाव नहीं जीद पाया, जिगनेश अपना पहला चुनाव, अपनी जन्म भूमी में नहीं लड़ा, बड़गाम ने आकरके लड़ा, और आपने जिगनेश को बिधायत बनाया है, इसके लिए मैं आपको कोटी-कोटी धुनवाद देना चाहता हूँ, ये बात मैं आपको क्यूं कह रहा हूँ, इस एक गहरा राज चुपा हुआ है, राज ये है कि जिगनेश भाई के साथ हमारा संबंध उना आंदोलन से है, लेकिन आज हम दोनों अगर कॉंग्रेस में हैं, मैं ये कह रहा था कि बढ़गाम की ताकत देखिये, पिछली बार जिगनेश भाई, सिलाई मसीन के निशान पर चुनाओ लग रहे थे, वो सिलाई मसीन लेकर कॉंग्रेस पार्टी भारत जोरो यात्रा कर रही है, और बढ़गाम की जनता का ताकत देखिये, कि आपने सिर्फ जिगनेश को विधायद नहीं बनाया है, उसको गॉंग्रेसी भी बना दिया है, तो ये बढ़गाम के लोगों का आसिर्वाद है, ये बढ़गाम के लोगों की दुआ है, कि वो पिछली बार अपक्छ लड़े थे, लेकिन आपने कहा, कि हम अपना आसिर्वाद आपको दे रहे हैं, अपनी दुआ दे रहे हैं, और इस आसिर्वाद और दुआ में हम ये कामना करते हैं, कि आप इस लड़ाई को जो बढ़गाम में शुरू किये हैं, सिर्फ बढ़गाम तक सिमित्पत रखिए, पूरा गुजरात लेकर जाएए, पूरा देश लेकर जाएए, और उसी पवित्र उद्देश के चलते, जिगनेश भाई, आज कॉंग्रेस का खेश पहन करके आपक काता हूं कि ये चुनाव जिगनेश भाई का चुनाव नहीं है, ये चुनाव बढ़गाम की अस्मिता का चुनाव है, बढ़गाम के इतिहास का चुनाव है, बढ़गाम के भविस्त का चुनाव है, बढ़गाम के पहचान का चुनाव है, ये बात मैं आप पुछले कह रह बढ़गाम की जो लाखों जनता है उसके चुने हुए बिधायक को पकरगड़के ले गई थी इस चुनाव में आपको उस सरकार को जवाब देना है कि हम ने वोट दिया है हम अपना वोट दे करके अपना बिधायक चुने हैं आप हमारे चुने हुए बिधायक को जवरदस्ती अपराधी की तरह गलत तरीके से दूसरे राज्य में कैसे जेल में बंद कर सकते हैं इसका जवाब आपको देना है और ये बात मैं आपको क्यों कहने के लिए आया हूँ बारत जोरो यात्रा चल रही है बहुत दूर है हम लोग लेकिन हम आपके बात आपके बीच आये हैं इसकी एक मात्र वजह है कि हम आपसे गुजारिस करने के लिए आए हैं हम आपसे एक अपील करने आए हैं हम आपसे एक अन्रोज करने के लिए आए हैं कि आपके कंदे पे पिछली बार से जादा बड़ी जिम्मेबारी इस बार आ चुकी है ये जिम्मेबारी इसलिए आ चुकी है कि जिगनेश के साथ अब आपकी पहचान और जिगनेश की पहचान एक हो चुकी है अगर जिगनेश जीतेगा तो बढ़गाम जीतेगा इस बात को याद रखियेगा अगर जीनेश जीतेगा तो बटगाम से एक संदेशा सिर्फ गुजरात में नहीं पूरे देश में जाएगा कि अगर लड़ने वाले के उपरेशान करोगे लोगों के हक और अधिकार के लिए जो लड़ते हैं उन बच्चों को अगर तुम तंग करोगे तो उनके उपर हम अपना आसिरवात देंगे यह संकल्प आपको लेने की जरूरत है यह चुनाव कोई साधारन चुनाव नहीं है अगर यह साधारन चुनाव होता इस चुनाव कि अगर कोई एतिहासिक जिम्मिवारी नहीं होती तो मैं आपको बात याद दिला देना चाहता ह दोस्त तो जिगनेश हमारे तब भी थे ना जब पहली बार चुनाव लग रहे थे मैं आया था आपके भी चुनाव पचार करने मुझे भरोसा था बटगाम के लोगों के उपर कि बटगाम कभी भी नफरत की राजनिती को जीतने नहीं देगी और आपने जिगनेश भाई को असिरवात दिया था आज मैं जो आपके बीच आया हूं तो ये कहने के लिए आया हूं कि सिर्फ गुजरात नहीं पूरा देश आपकी तरफ देख रहा है अगर आप जिगनेश को जिताएंगे तो उन सारे मावाब को ये उम्मीद बंदेगी कि अगर हमारा बच्चा के लिए सोशित के लिए दलित के लिए अल्व संख्यक के लिए नाय और अधिकार के लिए लर रहा है तो उसके हाथ पर उसके सर पर भी हाथ रखने वाली जंता इस देश में है इस बात का भरोसा उनको भी देखा हूँ मैं एक बात आपको कहना चाहता हूँ प्रदान मंत्री जी जब कहते हैं कि मैं गरीव का बच्चा हूँ तो मुझे सुन करके बहुत अच्छा लगता था जब मुझे ये बात समझ में आई कि प्रदान मंत्री का फोटो आगे लगा करके उनका ग्रीव मंत्री प्रदान मंत्री कहते हैं पडिवार वाद की बात परदान मंत्री जी पडिवारबाद का विरोध करते हैं और उनका ही ग्री मंत्री अपने धीकरा को BCCI का सिग्रेटरी बनाता है परदान मंत्री जी पडिवारबाद का विरोध करते हैं और उनकी ही पार्टी में दस से ज़्यादा लोगों को नेताओं के बाल बच्चों को डिकट दिया जाता है अभी मैं रास्ते में आ रहा था तो खाली जीप पे एक भाजपा का प्रत्यासी हाथ हिला रहा था हमने पूछा ये कौन है तो मेरे साथ एक साथी ने कहा मोदी जी का नया परिवारबाद है मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि कॉंग्रेस पार्टी के उपर मान्या प्रधान मंत्री जी परिवारबाद का आरोप लगाते हैं लेकिन तो आज भी भारतिया राष्ट्रिया कॉंग्रेस में है जो इस देश की आजादी के लिए लड़ी थी इस देश में संविधान को काईन की थी और आपके उपर ये जिम्मेवारी है कि उस संविधान के अधिकार को आपको बचाना परेगा आपको एक संदेशा देना परेगा इस देश की सत्ता को इस देव कि आज भी इस देश में इंसान जिन्दा है आज भी इस देश में इंसान जिन्दा है आपको ये बताना परेगा कि नोट की खनक के सामने वोट जो है बढ़गाम का विकाव नहीं है ये बात आपको शावि आइंगे ये बात आपको साबित करना परेगा और आप जानते हैं ति गुजरात में हमारे और भी दोस्त थे और वीजेपी कैसे लड़ने वाले लोगों को उनके साथ कैसा वरताओ करती है ये हमको मालूम है पहले डड़ाते हैं अगर नहीं डरोगे तो आपको कानूनी मामलों में फसाते हैं आपको जेलों में बंदर के रखते हैं तब अगर आप नहीं ड़ते हो तो फिर आपको नोट दिखाते हैं और तब भी आप अपना इमान नहीं बेचते हो तो फिर आपको गोली मार देते हैं यी हकीकत हमने इस देश में देखाया को सिलिए मैं बड़ी उमीद लेकर के आपके बीच में आया हूं यह उमीद ले करके आया हूँ कि आप ये भरोसा दीजिए कि जिगनेश भाई तम्मे यां मत रहो सिर्फ बढगाम नहीं जीतना है बढगाम तो तुम पिछली बारी जीत लिये थे पूरा का पूरा गुजनात जीतना है आप चाते हैं भी पूरा गुजनात जीता जाए आप बूट मेनेजमेंट की चिंता मत करो हम इस नकली चानक को बढगाम में पठकनी दे करके आपको दिखाएं गए आप नोट की चिंता मत करो नोट से क्या क्या खरीट सकते हो नोट से वही खरीच सकते हो ना जो भिकने वाला माल होगा बढ़गाम की जनता भिकने वाली नहीं है ऐसा है कि नहीं है जोर से बोलिये है ना तो आप चाहते हैं कि गुजराद जीते हैं तो जिगनेज भाई को और भी जगा जाना परेगा ना जिगनेज भाई वर्किंग प्रेसिडेंट हैं और और भी नौजवान हैं जिगनेज की तरह जो अपने अपने इलाके में लड़ रहे हैं तो आपको नहीं लगता है मोदी जी की हकीकत जो हम लोगों को पता है वो गुजराज की हरविधान सवागी जनता को बताया जाएं तो ये चुनाव जिगनेज भाई लड़ेंगे की आप लड़ेंगे आप लड़ेंगे न तो आप लड़ेंगे तो एक बात अपने मन में ठान लीजिए लड़ाई जब होती है ना न्याई की अन्याई के खिलाफ तो उसमें कोई धोखा नहीं होता है कोई दुविधा नहीं होती है वो लड़ाई जब होती है तो आरपार की होती है होती है ना अगर आप मोर्चे पे खरे हैं और मन में दुविधा हो जाए ये करें की वो करें तो लड़ाई तो जीतने से पहले ही हार गए शुरू होने से पहले ही हार हो गई आपके मन में भी कोई दुविधा है मन में दुविधा मत रखिये मैं आपको यह बात कहना चाहत हूँ कि मैं दिल्ली रहता हूँ और हमारी यात्रा भी हैदराबाद से गुजडी है मैं जादा इसके बोलना नहीं चाहता हूँ कहते हैं समझदार के लिए इसारा काफी होता है और बढ़गाम की जन्ता समझदार तो है तो आप इसारा समझ रहे हैं ना मन में अगर दुवध हो जाए तो एक्सिडेंट हो जाता है अनदी पाल करते हैं अगर दुवधा हो जाए तो ना डूब जाती है इसलिए मन में कोई दुवधा मत रखिए इस देश के भीतर एक मजबूत विपक्ष के तौर पे कोई व्यक्ति अगर सरकों पे उतर करके लग रहा है अभी मन्यों की तरह राहूल गानिये इस बात को याद रखेंगा अगर आप इस बात को समझते हैं इस बात को महसूश करते हैं तो आप यह मत देखिए कि क्या होगा कैसे होगा वही होगा जो आप कैय करेंगे जब मैं चुनाव लर रहा था तो मैं अपना अनभव आपसे कहता हूं ले कि देखिए आपकी बात तो हमको ठीक लगती है लेकिन हमको यह लगता है कि आपको वोट देंगे तो आप जीतेंगे कि नहीं जीतेंगे हम मुले एक बात बताईए ऐसा कौन सा जादू है कि आप वोट हमको दीजेगा और जीत कोई और जाएगा ये बात मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ कि डॉक्टर बावा साहव भीमराव अंबेदकर ने इस देश की संविधान सभा ने भारतिया राष्टिये कॉंग्रेस ने एक ऐसा अधिकार आपके हाथ में दिया है उस अधिकार की ही ताकत है कि मोदी जी का फोटो आगे करके सारा लुटे रा उनके पिछे खड़ा हो गया है लाइन लगा करके और कहता क्या है मोदी जी किसके लिए चोड़ी करेंगे बतीजा के लिए अमित्सा के धीकरा के लिए अईसा थोरी है तिस भाजपा में सम मोदी जी की तरह है सब के बाल बच्चे हैं सब चीफ मिनिस्टर अपने बच्चे को चीफ मिनिस्टर बनाने के लिए तयार है चीफ मिनिस्टर का बच्चा जो है वो मंत्री बना हुआ है मंतरी का बच्चा मंतरी बना हुआ है आपके हाथ में ही वो ताकत है कि पांच साल नेता भले नजर नहीं आए पांच साल नेता भले आपकी गलियों में न भटके लेकिन चुनाओ के 15 दिन सारा हेलिकॉप्टर आपके गाउं में आके उतर जाता है यह आपकी ही ताकत है कि जब आप कोरोना में मर रहे थे आपको अक्सीजन सिलेंडर नहीं मिल रहा था आप अपने अपनों को खो रहे थे और जान गमाने के बाद आपको सरकार से कोई मुआपजा नहीं मिल रहा था तो एक भी कैमरा नहीं आया था क्या दोस्ते चुना नहीं होता तो बड़ गाम आते क्या चुना तभी ना आए हैं मामला डियार्पी का है तो डियार्पी देता को यह आप देते हैं यह आपको बदा देता हूं जिसके जुल्म से आप परेशान है उसको ताकत आप नहीं दी है उसको सहद आप नहीं चताया है उसको अगर आप सहद नहीं चताय होते तो आज आपका खून पीना नहीं शुरू करता है यह बात आप समझ लीजिए कि संबिधान ने यह ताकत देती कि टोपी वाला का भोट भी एक होगा और टिक्का वाला का भी भोट एक होगा फॉर्चुनर पर चलने वाले का भी भोट एक हेलिकॉप्टर पर चलने वाला का भी भोट एक हमारे जिसे फुट पात पर चलने वाला का भी भोट एक महिला का भी vote एक पुरुस का भी vote एक अमीर का भी vote एक अमबानी जी का भी vote एक और उनके डराइवर का vote भी एक ये जो vote की ताकत हमारे हाथ में नहीं होती तो आप देखते रंग राजा राजवारे की बात करते हैं जिसके उपर राजकुमार होने का आरोप लगाते थे वो रोज 25 किनुमीटर देश की सरकों पर पैदल चलता है और जिसके उपर आपने भरोसा किया कि ये हमारी रक्षा करेगा वो आपको आपस में लड़ाना शुरू कर दिया आप मुझे बताईए कि जब पेट्रोल 100 रुपे लीटर बिखता है तो इससे हिंदू सुरक्षित होता है कि वो सुरक्षित होता है जब देश में महगाई 45 साल में सबसे ज़्यादा है बेरोजगारी सबसे ज़्यादा है जब डॉलर के मुकाबले रूपिया अपने सबसे नीचले अस्तर पे चला गया है तब हिंदू सुरक्षित होता है कि वो सुरक्षित होता है ये जो खेल है ना ये खेल इस देश में पहले भी खेला गया है मैं कहता हूँ कि बस आपको याद करने की जरूरत है जब देश के किसानों ने ये फैसला लिया कि हम अंग्रेज अब सरों को लगान नहीं देंगे यह हमारी धर्ती माता है, इस पे हम महनत करते हैं, हम फसल उगाते हैं, यह तीन में की तेरह में हम इसको लगान नहीं देंगे तो अंग्रेजों ने किसानों की उस एक्ता को तोरने के लिए एक साजिस रची सूवर मस्जिद में फिकवाये गए गाई मंदिरों में फिकवाया गया इनसान को आपस में लड़ाया गया और इनसान जब आपस में लड़ते हैं तो उनके मुद्दे गायब हो जाते हैं इस बात को याद रखिएगा और मुद्दा अगर कोई है आज हमारा तो वो मुद्दा है रोजी, रोटी, कपरा, मकान, सिच्छा, स्वात, सरक, भिजली, पानी यह हमारा मुद्दा है और इस मुद्दे पे अगर आप वोट करना चाहते हैं तो हम आपको भरोसा दिलाना चाहते हैं कि आप जब वोट करेंगे तो सिर्फ एक विधायत नहीं चुनेंगे आप एक उम्मीद का सितारा चुनेंगे इस बात को याद रखिएगा हम कहते हैं जहां समस्या पैदा हुई समाधान में वहीं मिलेगा ना आप सोचिए कि आपने मोदी जी को एक कारिकरता से मुख मंत्री और मुख मंत्री से प्रधान मंत्री मना दिया अब पूरा देश गुजरात मॉडल का मजा चखरा है इसका निराकरन कैसे होगा इसका निराकरन होगा जब हम आँख बंद करके बिना सोचे कि ये लडाई पार्टी की लडाई नहीं है ये लडाई एक व्यक्ति को मले बनाने की लडाई नहीं है ये लडाई इस बात को पुनरस्थाफिक करने की है कि गुजराट गांधी और पटेल का था है और रहेगा इस बात को साबित करने की जरूरत है और क्या कहते थे गांधी गांधी कहते थे लगुपति रागव राजा राम पतीत पावन सीता राम इश्वर अल्ला तेरो नाम सब को सलमती दे भगवान और आज जब मैं आ रहा था तो रास्ते मैंने गुजराट की एक खुशूरत चीज़ देखी हर गांधी के बाहर एक चबूतरा बना होता है और उस चबूतरे में पंची आ करके दाना खाते हैं पानी पीते हैं आप तो गुजराती लोग हैं साहाब बेजान पक्षियों को दाना और पानी देते हैं देश दाना और पानी के लिए मोहताज हो रहा है आप से आग्रा करते हैं कि आप देश को भी दाना और पानी पीज आप अगर फैसला लेंगे और बिना दुविदा के लेंगे तो पूरे देश को एक मैसेज जाएगा आप पूरे देश को ये मैसेज दे सकते हैं कि गुजरात का चुनाव इस बार धर्न के आधार पर होने वाली नफरत पे नहीं हुआ है गुजरात का चुनाव इस बार लोगों के उसके पहचान के आधार पर नहीं हुआ है गुजरात का चुनाव इस बार हम क्या खाते हैं क्या पहंते हैं इसके आधार पर नहीं हुआ है घुजरात का चुनाव हम कैसे फूजा करते हैं जब हम्तावाद के सिविल असपताल में लोगों को ऑकसीजन नहीं मिल रहा था तो उसकी जिम्मेवारी कौन लेगा पढ़ान मंत्री जी गुजरात छोड़ करके दिल्ली चले गए दिल्ली से चले गए विदेश गूंगने के लिए तो गुजरात को कौन देखेगा गुजरात में आपने पहले भी गांदी और पटेल पैदा किया था आज भी आपके बीच अगर आप ऐसे सोचते हैं कि मोदी जी गुजरात से हैं मोदी जी गुजरात से हैं मोदी जी से गुजरात नहीं है यह संदेशा आपको इस बार के मिधानजवा चुनाव में देना परेगा कि हमने आपको मुखमंत्री बनाया हमने आपको परधान मंत्री बनाया और आप हम हमको फुटबल मनाके छोड़ दिये हैं एक जर्नलिस्ट बोला कि आपका मुखमंतरी का केंडिडेट कौन होगा हम जो देखिए अभी तो हमको बहुमत नहीं मिला है जनता का असिरवाद नहीं मिला है जनता का असिरवाद मिलेगा तो हम जो है नाम भी टैक कर लेंगे लेकिन जिसको आसिरवाद मिल रहा है उसके ज़र आप पूछ के बताईए कि वह अगलावर मुखमंत्री होगा कि नहीं होगा भुपेंदर पटेल सहाब सो रहे थे आप वीडियो तेख ली थेगा उनको नीद आ रही थी उंग रहे को मालूम ही नहीं था कि वह चीफ मिनिस्टर होने वाले है और inclopani सहाब को मालूम ही था कि अब टिकट नहीं मिलने वाला यह तो यह कौन तै कर रहा है पहले अननुदी पनपटेल सहीवां थी फिर उपानी सहाव आए फिर भुपेंदर पटेल आ गए कल को क्या guarantee है कि कौन होगा जैसे VCCI का सिग्रेट्री बनने के लिए नियम बदल गया तो हो सकता है कि जैसा ही हो नहीं हो सकता है और यह सब को मालूम है मैं बाहर से आया हूँ मैं आपको क्या बताऊंगा सहाब अभी आया हूँ चला जाऊंगा मैं तो अपना प्रेम अपनी एक्ता और अपनी निस्ठा आपके साथ जो हो दिखाने के लिए आया हूँ लेकिन आप तो यहां रहते हैं आपको तो सब कुछ मालूम है आप तो जानते हैं कि जिगनेस न्याय के लिए लरने के चलते ही जेल गए आपको मालूम है कि जब ऑक्सीजन नहीं मिल रहा था तो बड़गाम के पास ऑक्सीजन प्लान था आप जानते हैं कि आपके आसिरवात के चलते ही जिगनेस आज अपक्ष नहीं है जैसे बडगाम Congresi है वहिसे जिगनेश भी Congresi है आप यह जानते हैं कि आपके तरह अगर पूरा देश सोचने लगे बडगाम की जनता की तरह अगर पूरा गुजराथ सोचने लगे तो गुजराथ में पडिवर्तन के संकल्ठ को कोई रोक नहीं सकता है आपको मालूम है कि क्या हो रहा है मैं आपको ज्यान देने के लिए नहीं आया हूँ मेरी इतनी अवकात नहीं है कि मैं गांधी की धर्ती के लोगों को ज्यान दे सकूँ मेरा एक रिष्टा जरूर है मेरा एक रिष्टा है कि आपने गांधी को पैदा किया मोहन डास के रूप में, मोहन डास करमचंद के रूप में, मैं बिहार से आता हूँ, उस बिहार की धर्ती ने उस मोहन डास को महात्मा गांधी बनाने का काम दिया है। लेकिन सौ करोर जनता की भावना उनके साथ होती है। लरेंगे हमीं लोग, लर रहे हैं राहुल गांधी, और आज वहां से बरी गुजारिस मिननत करके मैं आपके वीच आया हूँ, लरेंगे हमीं लोग, लेकिन इस लडाई की जिम्मेबारी आपको आपने कंधे पर भी लेन लडाई अब नोट और वोट के अधिकार के बीच की लडाई है। ये लडाई अब वो जो सत्ता अभिमान में और गुरूर में चूर है, उसके बीच और बढ़गान की जनता का जो सच है, उसके बीच में है। ये लडाई नोटों के दम पे खरीदे गए लोग, और अपने भरोसे के साथ एक आखरी अपील में आपसे करना चाहता हूँ दोस्तों देश के अंदर एक गंभीर परिस्थिती है गंभीर परिस्थिती ये है कि हर किसी का असली मुद्दा कुछ और है मुद्दा ये है कि गुजरात में बिजली बिल सबसे जादा वसुला जाता है गुजरात की हालत ये है कि किसानों को उनकी उमीदें पूरी नहीं हो रहे है गुजराज की हालत यह है कि मनरगा की बनरेगा की बात धिगनेस कर रहे थे कि कि कितना बड़ा फ्रस्टाचार उसके अंदर किया जा रहा है इसलिए मैं आप से यागरा करने के लिए आया हूँ कि टीवी जो मुद्दा दिखाता है उस मुद्दे पर वोट मत कीजिए और टीवी जिसको प्लेयर बताता है उस प्लेयर को प्लेयर मत समझिए आँख बंद करके सोचिए कि आपका मुद्दा क्या है और आपको यदि लगता है कि जब आप पेट्रोल पंपे जाते हैं, पेट्रोल भड़बाते हुए, आपको ऐसा महसूस होता है कि सिरिन से कोई खून आवरा निकाल रहा हो, जिव जिव मीटर बढ़ता है, तियो तियो धरकन तेज होती है, अगर आप महंगाई से परेशान है तो आप महंगाई के खिलाब गोट कीजिए, अगर आप बेरोजगारी से परेशान हैं, तो आप बेकारी के खिलाब गोट कीजिए, अगर आप किसान हैं, और आपको आपके फसल का दाम नहीं मिल रहा है, तो यह हैं, और आपको यह महसूस होता है, कि इस देश के भीतर, ज अगर लगता है जब आप शरुक्षा महसूस होती है तो आप நीय के लिए वोट कीजिए महिला सुरक्षा के लिए वोट कीजिए अगर आप नौजवान है और आपको यह महसूस होता है कि आपका पिताजी ग्री मंतरी नहीं है तो आपका कुछ नहीं हो सकता है तो अपने के लिए वोट कीजिए अपने हाथ और अधिकार के लिए वोट कीजिए यही अपीर मैं आप प्रामिसिंग, फाइकिंग, लीडिंग अपोजिशन का रोल प्ले कर रही है और हमने जो आठ संकल्प लिया है वो आठ संकल्प कॉंग्रेस पार्टी हरहाल में पूरा करेगी बेरोजगारी भत्ता का सवाल हो कुरोना में जान गवाने वाले लोगों के मुआपजा का सवाल हो किसानों को करजा माफी का सवाल हो तमाम लोगों को इलाज का भीमा देने का सवाल हो बिजली बिल कम करने का, बिजली यूनिट प्री करने का सवाल हो जो contract पे लोग हैं उन contract को permanent पहार करने की बात हो अभी मैं जब रास्ते से आ रहा था तो home guard हुनको मिले गारी चेक करते हुए उनकी बर्दी की जो हालत थी उसको देख करके हमने अपने चालक सहाब को पुछा कि ये गुजरात पुलिस से नहीं है क्या तो नहीं ने कहा कि नहीं गुजरात पुलिस सही है लेकिन ये contract पे ही और वो contract पे होने के चलते आपको देख करके पता चल जाएगा कि जीवन का अंतर क्या है एक ही duty करते हुए दो इनसान का बर्दी देख करके आप समझ जाएंगे उनके जीवन के असली हालत क्या है आप पसुपालकों से बात करके देखिए किस तरीके से आज उनकी चारागाह की जमीने चीनी जा रही है आप आधिवासियों से जाकर के बात किजिए किस तरीके से उनके जल जंगल जमीन का अधिकार चीना जा रहा है और आप इस देश के अखलियत से बात कीजिए कि बार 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 किसी मुद्दे से किस तरीके से धुरूबी करन करके एक डर का महौल पैदा किया जाता है यह तमाम जो मुद्दे हैं इस मुद्दे के अधार पर कॉंग्रेस पार्टी ने जो आठ संकल्प लिया है उस संकल्प को परिवर्तन का अधार बनाने के लिए वोट कीजिए और हमारा पूरा भरोसा है उसी भरोसार के बीच हम आपके बीच आये हैं कि आपने पिछली बार भी एक संदेशा दिया था वो संदेशा गुजरात के लिए था इस बार भी वो संदेशा दीजिए वो संदेशा सिर्फ गुजरात के लिए नहीं हो पूरा देश के लिए हो और पूरे देश के पूरे उसके भबिस्ट को और नौजवानों के बारे में सोचिएगा हमारा भबिस्ट आपके हाथ में है इस देश में अगर राजनिती का मुद्दा नहीं बदलेगा इस देश में अगर रोजगार के सवाल को महगाई के सवाल को किसानों के उनके फसल के सवाल को मजदूरों के उनक तो पूरा भरोसा है कि आप लड़ने वाले लोगों को हतास नहीं होने देंगे, होने देंगे क्या, तो यह चुनाव आपका चुनाव है ना, मुझ मेनेजमेंट आप करेंगे ना, परचार आप करेंगे ना, पोलिंग एजेंट आप बनाएंगे ना, आपने अगर यह तै कर है ना, तो हम रिजल्ट का दिन का इंतजार नहीं करेंगे, आप तै कर लिया है ना, जोर से बोलिए, कोई दिवदा नहीं है ना, तो हमको तो रिजल्ट का इंतजार नहीं है, मैं अभी परिनाम निकाल करके जा रहा हूं, कि अपना भाई, जिगनेश, मेवानी, सिर्फ प्रेंगे, बहुत बादा हूं, बहुत बढ़ को शीकिता